उन्नीस्वी सदी का भारत, जब देश ब्रिटिस सामरज्य का हिस्सा था। गुलामी की प्रतार्णा और विदेशी हुकूमत के शासन में देश, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, धार्मिक तथा शेक्षनिक शित्र में राष्ट्री पुनरजागरन के दौर से कुजर रहा था। इस समय देश के अनेक सपूत, ब्रिटिश हुकूमत से देश को मुक्त कराने में अपना सर्वस्व लगाय हुए थे। और साथ ही एक खुशाल भारत वर्ष का सपना संजो रहे थे। देश के इनही महान सपूतों में से एक थे पंडित मदन मोहन मालविये। महामना कई मायनों में अनन्य थे। विशाल और बहु आयामी व्यक्तित्तों के धनी मालविये जी एक महान समाज सुधार, निर्भीक स्वतंदरता सैनानी, कुशल राजनेता और आडंबर रहिद धर्म परायन व्यक्ति थे। किन्तु इन सबसे उपर थी उनकी दूरदर्शिता, एक खुशाल उन्नत देश की इस्थापना के लिए महामना का इस पश्ट मत्था की देश के नौजवानों को श्रिष्ट उच्च शिक्षा हासिल होनी चाहिए। यद्यपी देश में उच्च शिक्षा की नीव 1857 में ही पढ़ चुकी थी, जब बंबई, कलगत्ता और मद्रास में विश्व विद्यालेयों की इस्थापना की गई। किन्तु उस समय के सभी विश्व विद्याले ब्रिटिश शिक्षा पद्धती का अनुसरन कर रहे थे। देश प्रेम में रचिबसे मालविये जी, देश में शिक्षा का एक ऐसा केंद्र चाहते थे, जहां आधुनिक विज्ञान, तकनी और वानिज्य के साथ साथ देश की संस्कृती, कला, साहित, धर्म और प्राचीन दर्शन का समय कित रूप में अध्ययन हो। जहां पूर्व और पाश्चात्य शिक्षा पद्धतियों का सोहार्थ पुम् सम्मिलन हो। जहां से निकला च्छात्र, ज्यान के शितिस पर वैश्विक होते हुए भी अपनी जड़ों से चुड़ा हूँ। वर्श 1904, मालवी जी के इस विचार को मुर्थ रूप मिलना प्रारंब हुआ, जब महराजा बनारस की अध्यक्षता में धर्म और संस्कृती की नगरी, काशी में बनारस हिंदू विश्विद्याले की स्थापना का प्रस्ताव पारित किया गया। मालवी जी ने इस महान यग्य की पूर्थी हे तू, एक कावन रुपए का पहला दान अपने पिता से ग्रहन किया। मालवी जी के सत प्रयासों को दो व्यक्तियों का महत्वकुन जहयोग मिला। श्रीमती एनी बैसेन तथा महराजा दरभंगा। दौनों ने ततकालीन बिटिश सरकार से रॉयल चार्टर के तहर हिंदू विश्व विद्याले की इस्थापना की मालवी जी की मांग का समर्थन किया। श्रीमती एनी बैसेंट ने 1891 से संचालित सेंटरल हिंदू कॉलेज को काशी हिंदू विश्वविद्याले को सौप दिया चार फरवरी 1916 दिवस बसंत पंचमी मालवी जी का स्वप्न साकार हुआ जब हजारों लोगों की उपस्तिती में वाइस राय लार्ड होर्डिंग ने काशी हिंदू विश्वविद्याले की नीव रखी रियासतों के राजाओं से लेकर आमादमी तक उद्योग पतियों से लेकर ग्रामिन कृषप तक संपून देश से आर्थिक सहयोग लेकर मालवी जी ने इस महान परिसर का निर्माण किया लगबग 1360 एकड के विशाल भूभाग पर फैला यह विश्वविद्याले वास्तु शिल्प का एक बहतरीन नमूना है विश्विद्याले का अभिन्यास एक उगते सूर्य के समान है भारतिय दर्शन के अनुसार उगता सूर्य ज्यान के फैलते प्रकाश का धोतक है मुख्य द्वार सिंग द्वार से प्रवेश करने के साथ ही यहां का परियावरण मन को आकरशित करने लगता है सुनियोजित स्वच्छ सड़के, सड़क के दौनों किनारे व्रक्षों की कतार कहीं फूल से लदी लताएं और जाडियां तो कहीं मौसमिल फलों से लदे व्रिक्ष और इन सभी के बीच से छागते पुराने तथा नए इस्थापत्य के प्रतीक विभिन भवन और इमार थे शिक्षा से चरित्र निर्माण और बहतर नागरिक बनाने के मालवी जी के विचारों के अनुरूप यह विश्व विध्याले दुनिया का संभावत है अकेला विश्व विध्याले है जहां नर्सरी और प्राइमरी से लेकर पीचडी और पोस्ट डॉक्टोरल तक की शिक्षा उपलब्द है इस अनुठे विश्व विध्याले में एक ही परिसर के भीतर तीन महत्वपून संस्थान, पंधरा संकाय, 119 विभाग, एक कॉलेज तथा अनेक अंतर विश्यक केंद्र है विश्व विध्याले से संबद्ध है वारानसी में संचालित, चार महा विध्याले तथा तीन विध्याले आधुनिक चिकित्सा और भारती चिकित्सा पद्धती आयुर्वेद दोनों चिकित्सा पद्धतियों के अध्ययन और अनुसंधान का किंद्र है चिकित्सा विज्ञान संस्थान चिकित्सा विज्ञान संस्थान में तीन संकाई आधुनिक चिकित्सा संकाई आयुरवेद संकाई तथा दंत विज्ञान संकाई कारेरत हैं चिकित्सा विज्ञान संस्थान के साथ जुड़ा है 1220 की उपलब्धता से युक्त सरसुंदरलाल अस्पताल आधुनिक चिकित्सा की समस्त सुविधाओं से युक्त यह अस्पताल देश के बड़े भूभाग की स्वास्त संबंदी आवशक्ताओं को पूरा करता है अस्पताल में उपलब्ध नवीन सुविधाओं में ट्रॉमा सेंटर भी चुड़ गया है क्रिशी विज्ञान संस्थान अपने 11 विभागों के साथ देश के क्रिशी शित्र में अध्ययन तथा अनुसंधान में अतुरनी ये योगदान दे रहा है आधुनिक समय के यक्षप्रश्ण, परियावरन प्रदूशन और स्वापोशित विकास को ध्यान में रखकर परियावरन तथा सतत विकास संस्थान की स्थापना की गई है एक अन्य संस्थान, भारतिय प्रोध्योकी की संस्थान, स्वतंत्र और स्वायत संस्थान होने के पश्चात भी, अनेक रूपों में काशी हिंदु विशु विद्याले से संबत्त है इंसन स्थानों के अतिरिक्त विभिन संकाय ज्यान के विभिन प्रारूपों के अध्ययन के केंद्र हैं 21 विभागों तथा 5 अंतर विश्यक केंद्रों के सार कला संकाय विश्व विध्याले का सबसे बड़ा संकाय है मानव के सामाजिक जीवन के अध्ययन के अवसर उपलब्द कराता है सामाजिक विज्ञान संकाय यहां पाँच परंपरागत विभागों के अतिरिक पाँच केंद्र कारियरत है वित्त व्यापार इवं मानिज्य पर अध्ययन के लिए वानिज्य संकाय तथा प्रभंद संकाय है मानवजीवन के कलापक्ष के अध्ययन हेतु द्रिश्य कला संकाय, संगीत एवं मन्च कला संकाय कारेरत है काशी हिंदू विश्व विध्याले का विधी संकाय, कानून, मानवाधिकार और राष्ट्री तथा अंतरराष्ट्री विधी के अध्ययन का प्रमुक गेंद्र है शिक्षकों के शिक्षन प्रशिक्षन, शिक्षन की नवीन पद्धतियों तथा मुल्य आधारित शिक्षा के अध्ययन का स्थल है शिक्षा संकाय आधनिक विज्ञान की लगबग सभी शाखाओं के अध्यायन की स्थली है काशी हिंदू विशुविद्याले का विज्ञान संकाय 15 विभाग तथा 6 केंद्रों को संचालित करते हुए विज्ञान संकाय का इस्थान देश के अग्रणी विज्ञान अध्यायन संस्थानों में है प्राचीन धर्मशास्त्रों, अध्यक्मिक गन्थूं तथा संस्कृत भाशा और साहित्य के अध्ययन हेतू संस्कृत, विद्या, धर्म, विज्ञान, संकाय का गठन मालवी जी के विचारों के अनुरूप किया गया था महिला शिक्षा पर महामना का अक्तिधिक जोड था और उनके इनी विचारों के अनुरूप महिला महाविद्याले की इस्थापना की गए विश्व विद्याले का एक और परिसर मिरजापुर जीले में बरकच्छा में इस्थित है दक्षिल परिसर की इस्थापना का उद्देशिव प्रदेश के पिछडे शेत्र में नौजवानों, महिलाउं और समाज के कमजोर वर्ग के लोगों के लिए शिक्षा तथा प्रशिक्षन के अवसर उपलब्द कराना है विश्व विद्याले के वातावरण में विज्ञान, कला और दर्शन के अनूठे सम्मिलन का अप्रतिन उधारण है यहां का कुलगी यह देश के महान वैज्ञानि डॉक्टर शान्ती स्वरूद भटनागर के कभी रिदय से प्रस्पुटिर रचना है काशी हिंदो विश्व विद्याले को एशिया के सबसे बड़े आवासी विश्व विद्याले होने का कौरव भी प्राप्त है विश्व विद्याले में देश भर से तथा लगभग 40 देशों के 30,000 से अधिक छत्र नामांकित है परिसर के भीतर अध्यापकों तथा कर्मचारियों के लिए लगभग 1400 वाटर्स हैं बाहर से आए अतितियों के लिए अतिति ग्रह हैं विश्व विद्याले में 80 चत्र वास हैं जिनमें लगभग 15,000 से अतिक छत्र निवास करते हैं विदेशी चत्रों के लिए सुविधायुक अंतराष्ट्रिय हॉस्टल तथा अंतराष्ट्रिय फ्लैट्स की व्यवस्था है चत्र वासों में सुरक्षा, इंटरनेट तथा मॉड्यूलर किचन के रूप में आध्मिक सुविधायं उपलब्द हैं स्वस्थ मन और स्वस्थ तन के विकास के लिए छत्र वासों के सामने हैं खेल के विशाल मैदान जहां विभिन्न खेलों की अत्याधुनिक सुविधायं उपलब्द हैं शारिरिक सौश्टव के लिए आधुनिक मशीनों से युक्त जिम की सुविधा है तो मन की एकागरता के लिए विश्व विद्याले में योग केंदर भी कारिरत है किसी भी उच्च शिक्षन संस्थान की श्रिष्टता का एक मापदंड है पुस्तकाले काशी हिंदू विश्व विद्याले के पुस्तकाले में 15 लाग से अधिक पुस्तकों की उपलब्दता है इसके अतरिक यहां 13,000 ऑनलाइन जर्नल, 50,000 इपुस्तकें, डेटाबेस तथा अनेक दुरलब डिजीटल पांडूलिपियां उपलब्द है केंद्रिय पुस्तकाले के अतरिक, विभिन्न संकाय तथा विभागों में पुस्तकाले की एक लंबी श्रंखला है आधुनिक समय के अनुरूप, विश्व विद्याले में साइबर लाइब्रेरी भी है, जिसमें 400 चात्रों के बैठने की सुविधा है चात्रों के स्वास्थे संबंदी आवशक्ताओं के लिए चात्र स्वास्थे संकुल है यहां चात्रों को डॉक्टरों के द्वारा उचित स्वास्थे परामर्ष के अतिरिक मुफ्त दवा उपलब्द कराई जाती है चात्र स्वास्थे संकुल में रोग निदान की मूलभूत सुविधाएं भी उपलब्द है आवशक्तान रूप सरसुंदरलाल अस्पताल के रोग निदान और स्वास्थे परामर्ष संबंदी सुविधाएं भी चात्रों को नहिशुल्क प्रदान की जाती है छत्रों के सर्वांगीन विकास के लिए विश्व विद्याले में अनेक केंद्र कारिरत है विश्व विद्याले परवता रोहन केंद्र, साहस और रोमांज से भरपूर, परवता रोहन तथा साहसिक खेलों का प्रशिक्षन प्रदान करता है विश्व विध्याले में रोजगार तथा मार्गदर्शन ब्यूरो कारेरत है जो छात्रों को बहतर रोजगार के लिए मार्गदर्शन देता है प्लेस्मेंट सेल, विभिन कंपनियों, संस्थानों और उद्योग प्रतिष्ठानों द्वारा केमपस चैन हेतु सुविधाय उपलग्द कराता है राष्ट्रिय सेवा योजना द्वारा छात्रों में देश सेवा तथा सामाजिक सरोकारों के प्रति जागरती पैदा की जाती है राष्ट्रिय कैड़िट को छात्रों में अनुशासन तथा देश भक्ति के जज़बे को पोशित करता है अर्ड वाई लर्ड अर्थात अध्ययन के साथ आजीवी का इस कारिकरम के तहर आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को अन्शकालिक रोजगार उपलब्द कराया जाता है परिसर में बने च्छात्रावासों से बाहर शहर में निवास करने वाले च्छात्रों के सांस्कृतिक उन्नयन का किंद्र है सिटी डेली गेसी चात्रों की किसी भी समस्या के समाधान हेतू सदय तत्पर है विश्व विद्याले का अधिश्ठाता चात्र कल्यान कार्याले अध्ययन अध्यापन के अतिरिक विश्व विद्याले में छात्रों की अनेक खेल खुद तथा सांस्क्रतिक प्रतिविताओं और गतिविधियों का संचालन किया जाता है प्रतिवर्ष यहां वार्षिक सांस्क्रतिक कारिक्रम इस्पंदन का आयोजन होता है जहां छट्रों के भीतर छुपी, कला, संगी और नित्ति की प्रतिभागों उचित मंच मिलता है परिसर में समय समय पर होने वाले कलाप्रदर्शनी, गीत-संगीत कारिक्रम, मेले और उत्सव इसे जीवन्त बनाई रखते हैं प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले विश्व विद्याले के समा वर्तन समारों में छत्रों को देश की महान विभूतियों से दिक्षांत भाषन सुनने का अवसर मिलता है परिसर के केंद्र में इस्थित है आध्यात्मिक्ता का प्रति भगवान विश्वनात का मंदिर सफेद संग्वर्वर से बने इस भव्य मंदिर का निर्माण स्वयम मालुविय जी की इच्छानुसार हुआ था विद्यार्थियों में कर्म योग की शिक्षा देने हे तु मालुविय भवन में गीता प्रवचन का आयोजन किया जाता है छात्रों में सदाचार और श्रिष्ट नैतिक आचरण के समवर्धन हेतु मालुविय मुल्य अनुशीलन केंद्र की इस्थापना की गई है राय कृष्णदास द्वरा इस्थापित भारत कलाभवन दुरलप एवं प्राचीन कलाकृतियों का संग्राले है अपनी 13 वीथी काउं में संग्राले देश की प्राचीन और अन्मोल धरोहरों को संजोय हुए है काशी हिंदू विश्वविद्याले संभवत है अकेला विश्वविद्याले है जिसके पास माइक्रो एयरक्राफ्ट है इतने विशाल और विस्त्रित परिसर की सुरक्षा विवस्था की जिम्मेदारी है काशी हिंदू विश्विद्याले के प्रॉक्टोरियल बोड की यहां के जवान सुरक्षा में 24 घंटे मुस्तैद और चौकस रहते हैं कुल्पती के रूप में देश के महाशिक्षा विदों तथा प्रशासकों के नित्रित्तु में विश्व विद्याले निरंतर प्रगती की नई उचाईयों को छूता हुआ अपनी स्थापना के सौवे वर्ष में प्रवीश कर रहा है वर्तमान में विश्व विद्याले के कुशल में त्रित्तु के गुरुत्तर दाईत्तु का सफलता पुरुवक निर्वाहन कर रहे हैं प्रसित्त शिक्षाविर प्रोफेसर गिरिश चंद्र त्रिपाठी प्रिय विद्यार्थी मित्रों काशी हिंदु विश्व विद्याले पूज्य महामना की तपस्थली, कर्मभूमी एवं हम सब के लिए शद्धा का स्थान रहा है सव वर्षों की अपनी सुधीर घिवन यात्रा में इस विश्व विद्याले ने अपने महानिय योगदान के आधार पर पूरे विश्व में अपनी अप्रतिम छवी तों उपस्थिती दर्ज कराने में सफलता प्राप्त की है यही वाविश्व विद्याले हैं जो अपने विद्यार्थियों के शैक्षनिक उन्लाइन के साथ साथ उनमें नयतिक्ता उम्चरित्र निर्मा अपना प्रमुख उद्देश मानता रहा है 21 शताब्दी के इस दोर में जब भारत पूरे विश्व मंच पर अपनी अलग पहँचान बनाने के लिए कदम बढ़ा रहा है उस समय इस विश्विद्याले का विद्यार्थी होने के नाते हमारी भूमिका अपने आप महतुपून हो जाती है प्रिय विद्यार्थी मित्रो इस विश्विद्याले का विद्यार्थी होना हमारे लिए गोरों का विशय है प्रिय चात्रों चात्राओं यह हमारा शताग्दी वर्ष है यह हमारे लिए एक अवसर है हम इसे विश्वमंच पर फिर से प्रतिश्ठापित करने के लिए पूरा प्रयास करेंगे मैं इस अवसर पर आप सबको हार्दिक बधाई देते हुए अपने को गौरवानमित अनुःव कर रहा हूँ भारत सरकार ने देश सेवा के महामना के अतुलनीय योगदान के प्रति राश्ठ की कृतक्यता को फ्यक्त करते हुए भारत रत्न प्रदान किया मालवेजी के परिवार ने यह भारत रत्न मालविय जी की कर्म भूमी और उनके विशाल परिवार काशी हिंदू विश्व विद्याले को सौंप दिया उच्च शिक्षा के इस अनूठे किंडर का उद्देश्य महज शिक्षित करना नहीं बलकि एक सुसंस्कृत श्रिष्ट नागरिक का निर्मान करना है यहां शिक्षा सिर्फ जीवी को पार्जन का माध्यम मात्र नहीं है वह मुल्यों और आत्मविश्वास का आधार है यहां ज्यान का प्रसार ही नहीं ज्यान का सुरिजन भी महत्व रखता है हम देखते हैं कि हमारा मन भी एक अज्यन आश्चर यमाइबस्त है इसकी हमारे मन की विचार शक्ति, कलतना शक्ति, कलना शक्ति, रचना शक्ति, मृति धी, भेदा हम सब को चकित करती हैं इन शक्तियों से मनश्य ने क्या-क्या दंख लिखे हैं कैसे कैसे साथ बनाएं, क्या-क्या विज्यान निकालें, क्या-क्या अविश्कार किये हैं, अकर रहा है ये खुलाश चज़ी नहीं उपर्ल करता है मत जट ध्यातव राम जपरी मत करबर, जूट मत भाखे, मत पर धनहर, मत मत चाखे जियों मत मार, जूट मत खेले, मत पर ही तिया लख यही ते रोता परी इतने भाख को हजय में सब दोगे, तो परमात्मादी को सुब देगा, और मांदेगा, और देश का गवरों पर हाओ जोगिंगा से मार, जूट मत भाखे झाल झाल